बिल गेट्स इन दिनों भारत में है और इतनी सुर्खियों में उनका दौरा नहीं है जितनी सुर्खियां उनका एक चाय पीने का वायरल वीडियो बटोर रहा है। और चाय भी किसी होटल की नहीं बल्कि एक टपरी से पी रहे हैं माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर। और सबसे हैरान करने वाली बात तो यह है कि जिस टपरी वाले ने चाय पिलाई उसको यह तक नहीं पता था कि ये शख्स आखिर है कौन। अब आपको बताते हैं कि ये वायरल वीडियो आखिर है क्या। नमस्कार, मैं हूं रोहित भामला और आप देख रहे हैं Khabrain Abhi Tak. माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर बिल गेट्स भारत पहुंचे हैं और भारत पहुंचने के बाद उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है। लेकिन इस मीटिंग से पहले बिल गेट्स ने एक वीडियो अपने सोशल मीडिया पर साझा किया था जो कि भारत से लेकर विदेश तक काफी वायरल हो रहा है। वीडियो में बिल गेट्स चाय पीते हुए नजर आ रहे हैं और ये चाय किसी फाइव स्टार होटल की नहीं बल्कि एक टपरी की है। बिल गेट्स के इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर किए गए वीडियो में देखा जा सकता है कि बिल गेट्स सबसे ज्यादा बोलते हैं कि उन्हें एक चाय चाहिए। सबसे पहले वो ये बोलते हैं कि उन्हें चाय चाहिए। इसके बाद नागपुर के डॉली चाय वाले को अपने अनोखे अंदाज में चाय बनाते हुए देखा जा सकता है। नागपुर के डॉली चाय वाले की चाय बनाने की अनोखी प्रक्रिया ने इंटरनेट पर लोगों का ध्यान आकर्षित किया है। वीडियो के वायरल होते ही इसे लाखों व्यूज मिले। डॉली ने बताया कि उसके अनोखे तरीके से चाय बनाने की प्रक्रिया को देखने के बाद उसे हैदराबाद बुलाया गया था, लेकिन उसे बिल गेट्स के बारे में नहीं बताया गया था। आपको बता दें कि ये डॉली चायवाला भी कोई आम चायवाला नहीं है, उसकी बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है और वह अक्सर अपने फॉलोअर्स के साथ वीडियो साझा करते हुए रहता है। लेकिन सबसे हैरान करने वाली बात तो यह है कि उसे यह तक नहीं पता था कि जिसे वो चाय पिला रहा है वो आखिर है कौन और जिसके साथ वो वीडियो बना रहा है आखिर वो है कौन। वीडियो के वायरल होने के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए नागपुर के डॉली चायवाला ने कहा कि मुझे मालूम ही नहीं था कि वो कौन है। मुझे लगा कि वो विदेशी देश से आया हो कोई आदमी है, इसलिए मैं उसे चाय पिलाने लगा। मुझे अगले दिन पता चला कि मैंने किसको चाय पिलाई है। उन्होंने आगे कहा कि हमने ज्यादा बात नहीं की, वह मेरे बगल में खड़े थे और मैं अपना काम कर रहा था। मेरी चाय पीने के बाद उन्होंने कहा, वाह डॉली की चाय। तो वहीं जब बिल गेट्स के अलावा डॉली चाय वाले से पूछा गया कि आगे वो अब किसको चाय पिलाने वाले हैं, तो डॉली ने पीएम मोदी का नाम लिया। डॉली चाय वाले ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चाय पिलाने की इच्छा जताई है। उसने कहा कि आज मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं नागपुर का डॉली चाय वाला बन गया हूं। भविष्य में मैं पीएम मोदी को भी अपनी चाय पिलाना चाहता हूं। अब यह वीडियो सिर्फ भारत में ही नहीं वायरल, बाकी पूरे देश में भी हो रहा है और विदेश में भी हो रहा है। तो वहीं अब डॉली चायवाला केवल नागपुर में ही नहीं बल्कि ग्लोबल बन गया है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Khabrain Abhi Tak.